होलकर स्टेट की महारानी देवी अहिल्या बाई होलकर के बारे में तो आप जानती होंगे कि वह अपने परिवार की इकलौती संतान थी, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि उनका एक भाई भी था जिसे वे हर साल राखी बांधती थी। दरअसल Madhya Pradesh के खरगोन जिले के ग्राम छोटी कसरावद में रहने वाले बोंदरसिंह राठौड़ नाम के इस व्यक्ति को देवी अहिल्या बाई होलकर ने अपना भाई बनाया था। इसी भाई को वह हर साल राखी बांधती थी। भाई को तोहफे में देवी अहिल्या बाई होलकर ने एक मकान बनाकर भी दिया था, जिसमें वे अपने परिवार के साथ निवास करते थे। लेकिन देवी अहिल्या बाई होलकर के निधन के साथ ही भाई-बहन का यह रिश्ता भी यहीं खत्म हो गया। लेकिन इतने वर्षों बाद भी भाई-बहन के रिश्ते की वो निशानी घर आज भी अपने उसी रूप में मौजूद है। वीडियो में जो आप घर देख रहे हैं यह वही मकान है जिसे होलकर स्टेट की रानी देवी अहिल्या बाई होलकर ने अपने भाई बोंदरसिंह को तोहफे में दिया था। आज भी इस मकान में बोंदरसिंह के वंशज निवास करते हैं। बोंदरसिंह के वंशज राजेश सिंह राठौड़ हमारे साथ मौजूद है। राजेश सिंह राठौड़ बताते हैं कि 1772 में देवी अहिल्या बाई होलकर ने बोंदरसिंह को अपना भाई बनाया था। 1795 तक यानी तीन वर्षों तक वे बोंदरसिंह को राखी बांधने यहाँ आती थी। दीपक पाण्डेय, न्यूज़ 18, खरगोन। आज हम जिस जगह खड़े हैं ये अहिल्या माँ साहब की धरोहर है। बताते हैं कि अहिल्या माँ साहब ने यहाँ के एक निवासी थे बोंदरसिंह जी, जिन्हें अपना भाई बनाया था और उन्हें वह राखी बांधती थी और उसी भाई को तोहफे में ये मकान बनाकर दिया था। आज उनके वंशज हमारे साथ खड़े हैं। राजेश जी, हम जानेंगे कि कितना पुराना इस मकान का इतिहास है और क्या कुछ जानकारी है। राजेश जी, इस मकान का क्या इतिहास है और अहिल्या माँ साहब ने भाई बनाया था, कब का, कब की बात है?
हाँ। हमारे भाई हमारे ये सत्रह सौ बानवे के हमारे बताते हैं भाट लोग।
जी।
सन सत्रह सौ बानवे का। और तीन साल तक राखी बांधने आई थी देवी अहिल्या। और सब बोंदरसिंह को बांधी थी। लक्ष्मी था उनको ज़मीन दिखे नहीं, उनको सब धन दिखे उनको, तो इसलिए उन्होंने भाई बनाए उनको। उसकी यादगार में उन्होंने मकान बनाया कि अपने भाई को क्या देना चाहिए मकान में।
माँ साहब ने भाई बनाया, क्या इसके पीछे क्या कहानी है, कैसे बनाया?
तो ऐसा बनाया कि ये खेती करते थे, ऐसे कहते हैं जिनका कोई खेती है क्या लक्ष्मी पुत्र था वो, उनको जहाँ दिखे वहाँ धन ही दिखे। वो किसी बाथरूम करना हो संडास होता धन पे करते थे वो। तो देवी अहिल्या का राज चलता था। उन्होंने कहा कि यार किसी ने शिकायत कर दी कि यार वो डाका डालते हैं रात में। उनको बुलाया बाप बेटों को, उनका तो राज था उनका, कि क्या काम करते कि महाराज हम खेती करते। नहीं तुम डाका डालते। उसी के बच्चे ने कह दिया कि तुम धन पे बैठो, मेरे को ज़मीन नहीं दिखती, तुम गादी नहीं दिखती, मेरे को धन भी दिखता। ये क्या बात कर रहे हो? हाँ कह कि मैं जहाँ पेशाब वहाँ धन निकलता है। करो मेरे सामने पेशाब। अब वो मर्द आदमी, वो एक देवी तो तुम भाई पर्दा डाल दो और तुम्हारी गार्ड लगा दो। नहीं निकले तो गर्दन काट देना। सात जगह पेशाब करी, सात जगह निकाल दी। उस दिन से भाई और बहन बन गए वो।
तो अभी इस मकान में क्या क्या चीज़ें लगी हुई है, क्या स्थिति है मकान की,
बस यही जो है वो भी वही है, पुराना पुराना। इसमें तो एक रुपया लगाया मैंने, खाली सीमेंट बाहर लगे खाली।
कैसा मकान का स्ट्रक्चर कैसा है, कैसा बना है मकान?
और मकान तो अच्छा लकड़ी का है, मज़बूत। और दीवारें तो चार फीट से कम नहीं है। और ज़मीन से अंदर ये पाँच दस फीट की है दीवार, उठा के है, पत्थर की बनी हुई है, एक ढाबे तक, एक मंजिल तक। उसके बाद तो ये नक्शे बनी हुई है लकड़ी के ऊपर, मिट्टू पोपट है, ये डिज़ाइन बनी हुई है। इसके तो अलावा कहीं ये कुंभी भी रखा हुआ है मकान टोटल। इसमें एक रुपया खर्चा भी नहीं करा, खाली चादर हमने ऊपर डाली थी, वो मैंने डाली थी, वो बुराड़ों के डाली भी नहीं।
तो अभी भी इस परिवार के आपके परिवार के लोग यहाँ रहते हैं?
हाँ, मेरा छोटा भाई रहता है, वो शांत का बच्चा रहता है, मैं सामने रहता हूँ। वो कहते थे कि ये मैं जो रह रहा हूँ वो जेल खाना था उनका, वो, वो चोरी करे तो वो भाई यहाँ कैदी रखता था, वो वो जेल खाना बोलते थे उनको।
तो कितना बड़ा ये मकान है, कितना फैला हुआ इसमें, कितना मंजिला मकान है?
ये एक सिंगल बना, डबल छत पे है, ऊपर पार लगा हुआ है, ऐसे तो डबल मंजिल हो गया ये। ऊपर चढ़ाव नहीं है, पर चढ़ाव है ऊपर जाने लिए, ऊपर फिर पार ढका हुआ है, फिर मकान पे लोड कहीं नहीं है, ये छज्जे पे लोड कहीं नहीं है। और इसमें नौ दस इंची पे भरा भरा हुआ है इसमें पत्थरों का, ईट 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 जमी है। ये मैंने यहाँ टामी लगाई, यहाँ से ऊपर खोदा मैंने, पहले मट्टी हटाई, फिर ईट निकली, ईट को ईट ही नहीं, ईट से पूरी ईट जमी है इसमें। मैंने टामी फंसा कि थोड़ी पत्ती जाए लेती, पंखा टंगा नहीं तो <laughs> जाए नहीं इसमें।
मजबूती इतनी है कि कील ठोकें तो वो जा नहीं पाती है।
इतनी मजबूत जानी है।
अच्छा, अभी अभी आपका परिवार कितना बड़ा है, कितने लोग हैं इसमें?
<clears throat> अभी यहाँ मेरा छोटा भाई का बच्चा रहता है एक, उसके एक बीबी है, उसके दो बच्चे हैं। मेरा परिवार तो हम चार पांच भाई हैं। अभी हम तीन भाई मौजूद हैं, दो भाई मेरे शांत हो गए।